फ्रेंड्स इस कहानी का नाम है दा मिल्क मेट एंड हर पेल एक बार की बात है एक दूद वाली अपने सर पे दूद की बाल्टी रखके बाजार जा रही थी चलते चलते उसके मन में एक विचार आया कि जब वो दूद बेचेगी और उसे पैसे मिलेंगे तो उस पैसों से वो क्या करेगी वो सोचने लगी कि जो पैसे उसे दूद को बेचके मिलेंगे उनसे वो फार्म जाके मुर्गिया खरीदेगी और जब वो मुर्गिया अंडे देंगे और वो अंडे फूटेंगे और उनमें से निकलेंगे चूजे और उन चूजों को बेच के, वो बहुत सारा पैसा कमाएगी और उन चूजों को बेचे हुए पैसों से, मैं अपने लिए एक बहुत ही अच्छी ड्रैस करीदूंगी और उसे पहन के बाजार जाओंगी हर इनसान मुझसे बात करना चाहेगा और हर आरत मुझे देखके जलेगी और मैं अपने बाल जटक के इतरा हूँगी जैसे ही सपने देखते देखते वो अपने बालों को जटकती है उसकी दूद से बरी बाल्टी नीचे गिर जाती है और सारा दूद बिखर जाता है उसे बहुत दुख होता है वो विचारी दुखी होके घर वापस लोटाती है घर पे उसे उसकी ममी मिलती है वो उन्हें अपनी सारी कहानी बताती है उसकी ममी उसे कहती है बेटा हमें पहले से पहले किसी चीज के सपने नहीं देखने चाहिए प्रेंट्स यहां moral of the story क्या है? हमें यहां सीख मिलती है हमें कुछ भी होने से पहले उसके सपने देख देख के खुश नहीं होना चाहिए